Hello friend, welcome back to e learning with Heena ma'am channel. आज का जो सेशन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इससे पहले हम आपको दो प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं। आज हमारा तीसरा प्रैक्टिस सेट है जो काफ़ी अहम है तथा परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। आपको बता दें जो भी आने वाली सबसे पहले जो भर्ती होगी वो एलटी की ही होगी। ये आप बिल्कुल नोट डाउन करके रख लें क्योंकि एलटी की ही वैकेंसी आपकी सबसे पहले क्लियर भी होगी तथा भर्ती भी इसी का, यानी नोटिफिकेशन की बात करें तो इसी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले आज का मोटिवेशन कोट जो आपको ऊर्जावान रखेगा तथा औरों से बेटर तथा अलग करने के लिए आपको प्रेरित करेगा, ठीक है। क्योंकि हारा वही है जो लड़ा नहीं है और भारतीय कभी हार नहीं सकते क्योंकि इसका गवाह कौन है, इतिहास गवाह है। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन उसी ऊर्जा से तथा उसी संचार के यानी उसी अपना मोटिवेशन के साथ कि, कि आपको अगर लगे कभी भी आपका अंदर का जो मोटिवेशन है वो कम हो गया है, कभी भी लगे तो आप एक बार मुस्कुरा कर बस क्या देखें, अपने माता पिता की तरफ देखें तो आपको इतनी एनर्जी, इतनी ऊर्जा मिलेगी कि संसार का कोई भी मोटिवेशन आपको नहीं दे सकता। चलिए तो पहला क्वेश्चन देखिए, विज्ञाप आपका विज्ञापन संचार के निम्नलिखित कार्य पर आधारित है। तो जो विज्ञापन होता है आपने सबसे देखा होगा कि सबसे ज़्यादा वो किस पर आधारित होता है, एक मैसेज देता है। ये तो सबको पता है कि विज्ञापन में कुछ ना कुछ मैसेज होता है, बट वो किस पर आधारित होता है तो वो प्रभाव पर आधारित होता है, क्योंकि अगर वो जितना इफेक्टिव होगा उतना ही वो राह चलते लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्टिव कर सकेगा, यानी आकर्षित कर सकेगा, प्रभावी कर सकेगा। तो वो किस पर आधारित होता है, प्रभाव पर आधारित होता है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे अगर उसके अंदर प्रभाव नहीं होगा, जैसे आपने देखा है कि कुछ जो वक्ता होते हैं वो इतना अच्छा भाषण करते हैं, अभी चुनावी रैलियाँ देख लीजिएगा आप, तो वहाँ पे लोग बाग उन्हें घंटों सुनते रहते हैं, दो ढाई घंटे आराम से सुन लेते हैं। कुछ वक्ताओं को वो नहीं सुन पाते क्योंकि वहाँ क्या नहीं होता, प्रभाव नहीं होता, इफेक्ट नहीं होता। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। आपका है प्रतिया अपने दो बच्चों को मेला दिखाने ले गई, एक टिकट का मूल्य कितना था, 1.8 था, ठीक है। तीन टिकटों का मूल्य कितना होगा, तो आपको सपोज 1.8 को या तो आप क्या करें थ्री से वो कर लें, डिवाइड कर लें, वो नहीं 1.8 को थ्री से क्या करना है, आपका मल्टीपल गुणा करना है, ठीक है। इस तरह से 1.8 गुणा थ्री इस तरह से आप कर सकते हैं। या फिर आपको सबसे इजी जो पेपर में मतलब आपका नेगेटिव मार्किंग है, इसमें कितने की नेगेटिव मार्किंग है, वन थर्ड की, तो आपकी एक मिस्टेक आपको रेस से आगे भी ले जा सकती है और पीछे भी कर सकती है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि one point eight, one point eight सबसे इजी, 1.8 तो आठ आठ सोलह आठ चौबीस की चार, ठीक है, हाथ लाई दो और तीन और दो पाँच, तो कितने पॉइंटों के मतलब कितने अंकों के बाद पॉइंट है, तो वन अंक के बाद पॉइंट है, तो वन अंक के बाद पॉइंट, तो इस तरह लगाएंगे तो ये हो जाएगा फाइव पॉइंट फोर।
तो 5.4 वैल्यू आपको कहाँ पे दिख रही है? तो ऑप्शन वन में आपको फाइव फाइव पॉइंट फोर की वैल्यू दिख रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। मुदालियर कमेटी 1962 ने कितनी जनसंख्या पर कम से कम एक प्राथमिक केंद्र की स्तुति की है? आपको बता दें, संस्तुति का मतलब है सुझाना यानी बताना। तो आपका जो यहाँ पे यहाँ पे देख पा रहे हैं आप, जो पॉपुलेशन है यहाँ पे देख रखी है चालीस हजार पर आपको क्या है कि एक प्राथमिक मतलब प्राथमिक केंद्र होना ही अनिवार्य है। तभी तो हर राज्य की राज्य सरकार का ये दायित्व है कि इतनी जनसंख्या के अंदर एक प्राथमिक केंद्र मुहैया, मतलब एक प्राथमिक जो आपका क्या बोलते हैं उसको प्राइमरी स्कूल आपको देगी ही देगी। नहीं होता तो आपका क्या होता है, जैसे योगी जी से आप कहेंगे, इस तरह से आप क्या करेंगे कि इस तरह से आपको बताया जाएगा, तो आप वहाँ पे एप्लीकेशन देंगे तो वो राज्य सरकार आपको आपके क्षेत्र में एक स्कूल प्राइमरी प्रोवाइड कराएगी। ये किसकी कमेटी का रिपोर्ट है? तो याद रखिएगा मुदारी कमेटी 1962। अगर इसको जाना कैसे जाता है तो ये भी याद रख लीजिएगा, माध्यमिक शिक्षा के ढांचे में सुधार के लिए डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर की अध्यक्षता में कब बनी थी ये? नाइनटीन आपकी फिफ्टी टू में, ठीक है, माध्यमिक शिक्षा आयोग की स्थापना की गई थी। किस नाम से इसकी स्थापना की गई थी? तो वो था माध्यमिक शिक्षा आयोग। सबसे खतरनाक विष होता है तो आपका सबसे खतरनाक जो विष होता है वो मस्तिष्क तथा तंत्रिकाओं पर प्रभाव डालने वाला विष होता है। आपको बता दें, इससे पहले हम प्रैक्टिस सेट दो करा चुके हैं, वन और टू, टू वाली जो आंसर की है आज आंसर की के साथ आपको telegram channel पर प्रैक्टिस सेट टू मिल जाएगा। परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, जिन्हें वीडियो देखने का टाइम नहीं है वो क्या करें, उससे आंसर की के साथ प्रैक्टिस सेट जरूर लगा लें, क्योंकि प्रैक्टिस सेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है तथा काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का इसमें सिलेक्शन कलेक्शन है। तो चलिए नेक्स्ट चलते हैं। परिचारिका को रोगी के अतिरिक्त किसका सर्वाधिक ख्याल रखना चाहिए? तो जो परिचारिका होती हैं आप याद रखिए, एन आपको बोलते हैं ए एन एम, तो याद रखना यहाँ पे अपने स्वास्थ्य का, क्योंकि वो जब तक स्वस्थ नहीं होगी तब तक वो दूसरों को स्वस्थ नहीं कर सकती। पट्टियों को वर्गीकृत किया जाता है इनमें इनमें तो आप याद रखेंगे कि किन में, तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो है त्रिकोणीय और गोल लिपटी पट्टियाँ, ठीक है, त्रिकोणीय और आपकी कैसी हैं गो, गोल लिपटी पट्टियों में। यहाँ पे अगर पट्टियों की बात की जाए तो आपकी जो पट्टियाँ होती हैं याद रखना यहाँ पे, तो यहाँ पे गोल और आपकी यहाँ पे त्रिकोटी तो आ ही गया है, एक और नाम बस याद रखना वो हमारी छींटेदार पट्टियाँ। तो इस तरह से पट्टियों के कितने टाइप हो गए, वो हो गए हमारे थ्री टाइप।
नेक्स्ट चलते हैं। निम्न में से कौन सा डाटा सेट को दो बराबर हिस्सों में विभाजित करता है? तो ऐसा कौन सा डाटा है जो क्या करता है, दो बराबर हिस्सों में बांट देता है? तो आपको पता है जितने भी मैन आपकी केंद्रक के जो मान होते हैं वो सभी क्या है, दो बराबर हिस्सों में बांटते हैं। इनको भी कराएँगे क्योंकि आपकी यूनिट में है। तो मीन का अगर बात की जाए तो सिग्मा एफ एक्स करके इसकी वैल्यू निकालते हैं बटे एन, टोटल कर देते हैं। टोटल जितनी हमारे साथ जैसे पाँच संख्याएँ दस संख्याएँ हैं उनका पूरा टोटल, फिर जो नंबर ऑफ संख्या तो जितनी होती है उससे उसे डिवाइड कर देते हैं तो ये मीन निकल आता है। अगर मोड की बात करें तो एन प्लस वन बटे टू कर देते हैं, यानी जितनी हमारे पास नंबर ऑफ संख्या है उनमें प्लस वन करते हैं और वन, वन करने के बाद टू से डिवाइड कर देते हैं, क्योंकि आपके में जो भी बनेगा वो इतना ही छोटा बनेगा, चाहे वो मीन का हो चाहे मोड का हो चाहे मीडियम का हो। बात करें मीडियम की तो ये सीधे सीधे दो पार्टों में डिवाइड कर देता है, ठीक है। और जो मीडियन का फॉर्मूला है ये यही है, एन प्लस वन, वन बटे टू। टू का मतलब ही क्या हो गया, दो भागों में उस चीज़ को डिवाइड कर देना। आप इसे, आपको यहाँ पे मीडियन आप इस तरह से समझ सकते हैं, जैसे आपके साथ पास है संख्या ग्यारह, ग्यारह में वन जोड़ेंगे तो बारह और बारह को दो से डिवाइड करेंगे तो आपका दो दो पंद्रह दो छिक बारह। तो इधर से गिनेंगे संख्या ग्यारह में और उधर से गिनेंगे तो जो छठवें नंबर पर संख्या होगी वही हमारी क्या हो जाएगी, मीडियन हो जाएगी। मोड में क्या होता है, फ्रिक्वेंसी, जिसकी आवृत्ति सबसे अधिक बार हुई हो, जैसे नंबर में आपका सेवन कितनी बार रिपीट हुआ है उसके हिसाब से हो जाता है मोड। नेक्स्ट चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पंचायती राज के त्रि-, त्रितलीय सिस्टम के अधीन आता है? तो त्रितलीय सिस्टम के अधीन आता है वो हमारा ग्राम पंचायत, दूसरा हमारा जिला पं-, जिला परिषद, ये दोनों ही हमारे क्या है आपके त्रिस्तरीय सिस्टम के अधीन आते हैं। तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा ए। भारत सरकार ने राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन लागू किया, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा बारह अप्रैल दो हज़ार पाँच को। नेक्स्ट चलते हैं, जो ये भी पीडीएफ है आपको विद आंसर telegram channel पर मिल जाएगी। प्रतिभाशाली बालकों की बुद्धि लब्धि डेढ़ डैश से अधिक होती है, तो आपको बताना है कि किससे अधिक होती है, तो आपको पता है 140 से एबव होती है। जब हम इनका आईक्यू लेवल पढ़ाएँगे, यानी आईक्यू का हमने शायद इन्हें बता दिया, नहीं बताया तो एक में बताएँगे जिसमें आईक्यू चार्ट होगा, यानी आपका जो है इडियट कितनी कितनी बुद्धि लब्धि वाले को कहा जाता है, इंटेलिजेंट कितनी को, तो आपका जो एवरेज रहेगा वो हमारा 130 से 140 एबव रहता है प्रतिभाशाली।
ठीक है, प्रतिभाशाली जो बच्चा है वो इसके एबव मतलब अधिक ही रहता है। चलिए यहाँ पे मैचिंग करनी है आपको और ऑप्शन को मिलाना भी है, तो यहाँ पे देख लेते हैं कि क्या होगा। तो ज्ञान में बदलाव, तो जो आपका ज्ञान में बदलाव वो क्या होता है, लोग क्या जानते हैं, ठीक है, कैसे होता है, लोग क्या जानते हैं। आवृत्ति में बदलाव, कुछ चीज़ों के प्रति प्रतिक्रिया, ठीक है, कुछ चीज़ों के प्रति प्रतिक्रिया। विश्वास में बदलाव की बात करें तो आत्मनिर्भरता, और कौशल में बदलाव की बात करें तो ये हो जाता है आपका कार्य कुशलता। तो आपका जो ऑप्शन बनेगा वो बनेगा यहाँ पे सी। बच्चों में पाए जाने वाले भाषा संबंधी दोष क्या नहीं है, तो आपका जो भाषा संबंधी दोष है वो नहीं है, मतलब धीरे धीरे बोलना, गलत उच्चारण, स्पष्ट अस्पष्ट उच्चारण, अखलाना, ये सभी भाषा संबंधी दोष हैं, जबकि धीरे धीरे बोलना ये क्या है, भाषा संबंधी दोष नहीं है। बालकों के, बालकों में किस अवस्था में ईर्ष्या भाव उत्पन्न होता है, तो वो अवस्था होती है तीन से चार वर्ष की अवस्था। यहाँ पे बच्चों में क्या होता है, ईर्ष्या भाव अधिक उत्पन्न हो जाता है। बालकों के प्रारंभिक सामाजिक विकास का धारीय कारक है, तो जो उनका धारक है यानी आपका जो पिलर का काम करेगा वो हमारा क्या होता है, उनकी मानसिक स्थिति, ये उसका धारीय यानी आपका बेस तैयार कराता है। बालक का अपने पालनकर्ता के से संबंध मुख्य निर्धारक माना जाता है बालक के। तो संज्ञानात्मक और संवेगात्मक दोनों ही चीज़ों पर बच्चों के परिवार के मेंबरों का बहुत प्रभाव पड़ता है। ओ आपका है ओ आर एस का पूरा नाम है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्ट। किस उम्र के बच्चे के लिए नवजात शब्द प्रयुक्त किया जाता है, तो आपका जो राइट आंसर है वो है जन्म से दो वर्ष तक। गर्भवती माता के लिए प्रसव पूर्व सेवाएँ किस संस्था में उपलब्ध हैं, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा इन सभी में, प्रसूति केंद्रों में, प्रसूति गृहों। ये एलटी के लिए जितनी बार कहा जाए उतनी बार मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इसे ध्यान से देखें। जब जायगोट डॉट डॉट हो तो उसे आपको एक्टोपिक गर्भावस्था कहते हैं। तो जायगोट की बात की जाए तो जायगोट क्या करता है, इसे समझते हैं प्रोसेस को। जब शुक्राणु और आपके अंडाणु, अंडाणु की बात करें तो फीमेल हो जाएगा, जब शुक्राणु की बात करें यानी स्पर्म की तो आपका मेल हो जाएगा। तो इनका जब फर्टिलाइजेशन होता है, निषेचन होता है, उसके बाद क्या होता है, जायगोट बनता है, क्योंकि पूछा जा चुका है आपके एलटी में कि जायगोट कब बनता है, तो निषेचन के बाद।
ठीक है, निषेचन के बाद क्या होता है, आपका जायगोट बनता है। तो जायगोट जब बना तो उससे क्या हुआ, आपका जायगोट का मतलब क्या होता है, सेल होता है, ये भी बात याद रखिएगा। ठीक है, कोशिका होता है। तो जो आपकी डिंब वाहिनी नली है, गर्भ की निश्चित जगह तो गर्भाशय है, ठीक है, गर्भाशय है, लेकिन कई कारण से ये क्या होता है, गर्भ गर्भाशय के बाहर ही ठहर जाता है। जब आपकी फिलोपियन ट्यूब के अंदर ही गर्भाशय ठहर जाता है, क्योंकि हो सकता है क्वेश्चन को इस तरह घुमा दिया जाए कि आपके एक्टोपिक होता है, तो जो गर्भाशय फिलोपियन ट्यूब के अंदर ही क्या होता है, गर्भाशय ठहर जाता है, तो ऐसी स्थिति को आपको एक्टोपिक गर्भावस्था कहते हैं। ठीक है, कहाँ पे ठहर जाता है आपको याद रखना है, वो हमारा है फिलोपियन ट्यूब, इसे आप नहीं भूलेंगे। ठीक है, फिलोपिन फीलिया, तो मतलब इस तरह से किसी भी तरह से आपको लॉजिक बैठा के याद रखना है, पर आपको इसे भूलना नहीं है, क्योंकि हो सकता है ऑप्शन चेंज करके यहाँ पे कह दे कि फिलोपिन ट्यूब में हो जाता है, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। वैसे तो आपको याद रखना डिंब वाहिनी नली में स्थापित होता है। आपका है गर्भकालीन अवस्था है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो है गर्भाधान से जन्म तक की अवस्था गर्भकालीन अवस्था कहलाती है। ठीक है, यहाँ पे कभी नौ माह भी हो जाता है। नर में आपका है F S H dot dot कोशिकाओं को उद्दीप्त करता है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा है सर्टोली कोशिकाएं। ये काफ़ी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। आप बात करी जाए एफ एस एच की, तो यहाँ पे होता है फॉलिकल आपका स्टोम फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स। ठीक है, क्या होता है इसकी फुल फॉर्म जान लेते हैं, तो वो हमारा होता है फॉलिकल, ठीक है, फॉलिकल आपका आपका सिमुलेट सिमुलेटिंग, ठीक है, हार्मोन्स, ये होती है इसकी फुल फॉर्म। नेक्स्ट चलते हैं। मनोवैज्ञानिकों ने जन्म क्रम के मनोविज्ञान का वर्णन किया है, तो किसने किया है, तो आप याद रखिएगा कौन सा मनोवैज्ञानिक है जिसने दिया, दिया है ये, तो आपका सिगमंड फ्रायड है। फ्रायड महोदय ने दिया है मनोविज्ञान का वर्णन जन्म क्रम। नेक्स्ट चलते हैं। जी डब्ल्यू आलपोर्ट के द्वारा प्रतिपादित व्यक्तित्व के सिद्धांत को कहा जाता है, तो ये कहा जाता है शील गुण का सिद्धांत, जो इन्होंने पर्सनालिटी पर व्यक्तित्व पर दिया है। ये ये चार्ट आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है और 2018 में ये आपका पूछा हुआ चार्ट है, तो आप यहाँ पे बहुत कंसंट्रेट होके यानी बहुत ध्यान से देखेंगे, क्योंकि फिर इसके रिपीटेशन होने के बहुत चांसेस हैं। अगर वाइगोत्स्की की बात की जाए यानी आपका वाइगोत्स्की, तो ये हमारे किससे है, सामाजिक सा, सांस्कृतिक से। ठीक है, वाइगोत्स्की किससे है आपके, सामाजिक सांस्कृतिक से।
वाइगोत्स्की को इस तरह से हम लगाएँगे तो ये क्या है आपके सामाजिक सांस्कृतिक से। ठीक है, आपके एरिक्सन की बात की जाए तो एरिक्सन महोदय जो है वो हमारे मनो मनोसामाजिक, एरिक्सन महोदय कौन है? मनोसामाजिक। और फिर प्याजे की बात की जाए तो प्याजे आपके कौन है? संज्ञानात्मक, कॉग्निटिव जितनी भी थ्योरी है वो प्याजे की है। फिर आपके फ्रायड आ जाते हैं वो हमारे मनोविश्लेषणात्मक। तो आपका जो ऑप्शन बनेगा वो बनेगा सी। नेक्स्ट चलते हैं, विकास की दर सर्वाधिक तीव्र होती है तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा उत्तर बाल्यावस्था में विकास की दर सर्वदा तीव्र रहती है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है उसके अकॉर्डिंग चलेंगे, क्योंकि पूछा है सर्वा सर्वाधिक तीव्र रहती है तो उत्तर बाल्यावस्था में सर्वाधिक तीव्र रहती है, क्योंकि ये क्या है कि आपके शैशवावस्था और आपकी यौनावस्था यानी किशोर, आपकी किशोरावस्था और शैशवावस्था के बीच की कड़ी कौन सी है? बाल्यावस्था। अगर उत्तर बाल्यावस्था नहीं होता, बाल्यावस्था होता तो भी बाल्यावस्था रहता, क्योंकि यहाँ से ही आपकी क्या होती है, किशोर अवस्था की शुरुआत होती है। बालक की कौन सी अवस्था मनोवैज्ञानिक अवस्था कहलाती है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा किशोर अवस्था। किशोर अवस्था को आपकी क्या कहा जाता है? मनोवैज्ञानिक अवस्था कहा जाता है। कौन सा कथन असत्य है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा विकास केवल परिपक्वता का परिणाम है। ये कथन असत्य है। ठीक है, क्योंकि विकास खाली अगर परिपक्वता का परिणाम होता तो हर कोई विकसित होता, यानी हर किसी के पास विवेक होता। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ पे है डॉट डॉट विकास का अर्थ है शरीर की गतियों पर नियंत्रण में प्रगति। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा है प्रेरक, प्रेरण। ठीक है, यहाँ पे जो मोटर्स होता है इसे आप इस तरह से समझिए इंग्लिश टर्म इसका मोटर जो आपको प्रेरित करता रहे। एक बच्चा कितनी उम्र तक आपका टॉडलर कहलाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एक बच्चे की बात की जा रही है और क्या कहा जा रहा है टॉडलर का, तो वो हमारा होता है यहाँ पे 24 से 28 महीने, यानी 24 से 48 महीने। अगर 24 से 48 महीने की बात की जाए, अगर इस क्वेश्चन को घुमा भी दिया जाए तो आप इसके साथ ना घूमें, यानी 2 से 4 वर्ष। क्या हो जाएगा ये, 2 से 4 वर्ष। किस प्रकार के परीक्षणों का मूल्यांकन आसान और विश्वसनीय है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा वस्तुनिष्ठ परीक्षणों का मूल्यांकन आसान और विश्वसनीय है। शारीरिक विकास सिर से पैर की ओर होता है, विकास का यह नियम कहलाता है। तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है मस्तिष्क उन्मुखी। ठीक है, यहाँ से पूछा सिर से पैर, तो सिर पे कौन है? मस्तिष्क। ठीक है, मस्तिष्क आपका है मस्तिष्क, तो मस्तिष्क उन्मुखी विकास कहलाता है। नेक्स्ट चलते हैं।
डॉट डॉट छोटे बच्चों के लिए एक डर बढ़ाने वाला उद्दीपक है तो आपका एकांकीपन। आपने देखा है छोटे बच्चे कभी भी अकेले नहीं रहते, जैसे उन्हें आप अकेले छोड़ जाओ वो चीखते हैं, चिल्लाते हैं। अगर आ, उनमें सेंस नहीं होता इस चीज़ का तो वो रोने लग जाते हैं। तो आपने देखा शुरू से ही छोटे बच्चों को कंपनी चाहिए ही चाहिए, यानी कोई ना कोई उनके पास रहना चाहिए, क्योंकि वो एकांकीपन से क्या है, डरते हैं अकेले रहने से। किसी वैज्ञानिक के अनुसार नवजात शिशु एक कोरी स्लेट के समान होता है, तो ऐसा कौन सा वैज्ञानिक है जिसका ये मानना है? तो वो हमारे हैं जॉन लॉक। इन्होंने कहा है कि बच्चा क्या है, कोरी स्लेट, आप जैसा कलर उसमें भरोगे वैसा भर जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, शिक्षा का अर्थ यह नहीं है कि लोगों को को वह बताया जाए कि वे नहीं जानते हैं। शिक्षा का अर्थ है कि उन्हें उस तरह व्यवहार करना सिखा सिखाना जिस तरह वे नहीं करते हैं। ये किसने कहा है? तो आपका थर्टी फोर का जो राइट आंसर रहता है वो हमारा रस्किन ने कहा है। राष्ट्रीय जन सहयोग एवं बाल विकास संगठन यानी N I P C C D की स्थापना कब हुई? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हमारा चार जुलाई उन्नीस सौ पिचहत्तर में। आपका है मार्तंडम योजना आरंभ की गई, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा डॉक्टर स्पेंसर हैच के द्वारा, डॉक्टर स्पेंसर हैच के द्वारा क्या करा गया 1928 में। इसके सन भी याद कर लीजिए, हो सकता आज तक नहीं पूछी या पूछ ली जाए। 1928 में ये योजना प्रारंभ की गई। नेक्स्ट चलते हैं, एक राष्ट्रीय संस्था जो सामाजिक एवं अन्य अपंग बालकों के लिए कार्यरत है, तो आपके जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सी एस डब्ल्यू बी। ठीक है, या इसका फुल फॉर्म जो है वो केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड की स्थापना की बात की जाए तो भारत सरकार ने अगस्त उन्नीस सौ आपका अगस्त उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी। आपका है अराक आंदोलन अथवा शराब विरोधी आंदोलन महिलाओं द्वारा भारत के किस राज्य में किया गया? तो आपका है आंध्र प्रदेश। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट चलते हैं, प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम केंद्रित है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा साक्षरता पर केंद्रित है। याद रखिएगा यहाँ पे सबसे ज़्यादा अगर फोकस किया जाता है तो साक्षरता पर केंद्रित। जैसे प्रसार शिक्षा का सबसे ज़्यादा फोकस पॉइंट क्या है? लर्निंग बाय डूइंग, यानी करके सिखाना, तथा एंड में क्या मिलना चाहिए? सेटिस्फेक्शन, यानी उसको संतुष्टि होनी चाहिए कि हाँ मैं सीख गया। बाल कल्याण सेवाओं में स्वास्थ्य निरीक्षक, जन स्वास्थ्य नर्स तथा चिकित्सा अधिकारी के संपर्क स्थापित करने में किसका सहयोग प्रमुख है? तो इन सब के बीच कौन सहयोग की भूमिका निभाता है? तो वो हमारा सहायक नर्स मिडवाइफ यानी ए एन एम, ये सबसे अधिक भूमिका निभाती है। गाँव में फल संरक्षण के प्रशिक्षण के लिए किस विधि का प्रयोग करना प्रयोग होना चाहिए? तो जब आप फल संरक्षण विधि देख रहे हैं गाँव के हिसाब से तो वो हमारी होती है विधि प्रदर्शन।
नेक्स्ट चलते हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट पेयर्स है, इसे देखते हैं। गृह भेंट दूरदर्शन आपका है संगोष्ठी। तो यहाँ पे कह रहा है सुमेलित नहीं है। तो आपका गृह भेंट की बात की जाए तो ये क्या है, व्यक्तिगत संपर्क है, क्योंकि हम किसी के घर पे जाके भेंट कर रहे हैं। दूरदर्शन की बात की जाए तो ये जनसंपर्क है। अगर संगोष्ठी की बात की जाए तो ये भी क्या है, आपका जनसंपर्क है। तब तो आपका जो ये पूछ रहा है कि सुमेलित नहीं है तो वो हमारा परिणाम प्रदर्शन व्यक्तिगत संपर्क सुमेलित नहीं है, यानी आपका डी आंसर इसमें सुमेलित नहीं है, क्योंकि परिणाम प्रदर्शन व्यक्तिगत संपर्क नहीं हो सकते। ठीक है, परिणाम हम किसका, किसी समूह का देंगे या किसी समूह का प्रदर्शित करेंगे। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। डॉट डॉट वह व्यक्ति जो परिचालन में संप्रेषण की प्रक्रिया आरंभ करता है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका संप्रेषक। संप्रेषक क्या करता है कि पूरी प्रक्रिया क्या संप्रेषक ऐसा कोई व्यवहार है जिसमें अर्थ आदान प्रदान किया जाता है तथा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को संदेश दिया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, प्रसार शिक्षा के सिद्धांत प्रसार कार्यकर्ता का सक्षम बनाते हैं। तो कैसे सक्षम बनाते हैं, तो उपयुक्त सभी, यानी लोगों की आवश्यकताओं को समझने में, उपयुक्त गतिविधियों को नियोजित करने में, योजनाओं को प्रभावी ढंग से कार्यान्वित करने में, यानी उपयुक्त सभी इसमें राइट आंसर है। संतान उत्पत्ति ईश्वर की देन है, इस अंधविश्वास का उन्मूलन किया जा सकता है। तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा शिक्षा के द्वारा, क्योंकि शिक्षा के ही द्वारा किसी भी अंधविश्वास का उन्मूलन संभव हो सकता है। ब्लूम के अधिगम के उद्देश्यों का वर्गीकरण में निम्नलिखित संकल्पनाओं का समावेश होता है। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा कि कौन सी संकल्पनाएँ यानी आपकी कौन से कॉन्सेप्ट इसमें दिए गए हैं उनका समावेश रहता है ब्लूम की टेक्सोनॉमी में। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो आपको चुनना है। तो ब्लूम की टेक्सोनॉमी की बात की जाए तो आपका विश्लेषण होता है, उसमें संश्लेषण भी होता है और बोध भी होता है, अंडरस्टैंडिंग भी होती है। तो A B C, A B C, A B C, तो आपका जो राइट आंसर है ए बी सी हमें कहाँ मिल रहा है, ऑप्शन नंबर एक में। निम्न में से कौन सा द्वितीयक रंग है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है नारंगी द्वितीयक रंग है। जबकि ये सभी सभी कैसे हैं, प्राथमिक रंग है। मैंने कहा था ला ला ला, ला जिसके पीछे ला ला आए वो सभी क्या है, प्राथमिक रंग है। लाल नीला पीला, लाल लाल नीला पीला, ये सभी कैसे हैं, प्राथमिक रंग हैं। ठीक है, ला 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 याद रखिएगा। गद्दा युक्त पृष्ठ वाले फर्नीचर को डॉट डॉट कहते हैं। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा कि क्या कहा जाता है गद्दा युक्त पर, ठीक है, गद्दा गद्दा युक्त पृष्ठ वाले फर्नीचर को डॉट डॉट कहते हैं। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा आपका है अपहोल्स्ट्री। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार रिपीट हो चुका है। नेक्स्ट चलते हैं।
अपोस्ट्री का देख लेते हैं, क्योंकि कई बार आ चुका है कि अपोस्ट्री क्या है। तो अपोस्ट्री का प्रयोग फर्नीचर को ढकने के लिए किया जाता है। इससे फर्नीचर की जो ज़िंदगी है वो बढ़ जाती है। साथ ही क्या होता है कि कक्ष की सुंदरता भी बढ़ जाती है। नेक्स्ट चलते हैं फूलदान में फूलों को अधिक समय तक ताज़ा रखा जा सकता है। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा पानी में थोड़े थोड़ी नमक डालकर। डॉट डॉट पदार्थ की स्पर्शनीय पृष्ठ गुणवत्ता है। तो आपकी क्या है स्पष्टनीय पृष्ठ गुणवत्ता? तो वो हमारा है संचर सं, संरचना क्या है? पदार्थ की स्पष्टनीय गुणवत्ता है। कमरे के रंग के प्रयोग के लिए इनमें से कौन सा तरीका सही नहीं है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा यहाँ पे आकर्षण केंद्र, सफ़ेद दीवार पर क्रीम रंग का पेंटिंग। ठीक है, क्योंकि आपको क्या करना है, अट्रैक्टिव कपड़ा कमरा करना है, तो यहाँ पे क्या करना है, अनुपातिक फीकी दीवारों और छतों के साथ गाढ़े रंगों की सजावट सही तरीका होता है। इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों की पहचान करें तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा क्या रहेगा यहाँ पे, राइट आंसर जो रहेगा वो है कपड़े धोने वाली मशीन इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है आपका, माइक्रोवेव इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है आपका, और आपका डिश डिश वॉशर आपका इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है। तो आपका जो फिफ्टी टू का राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा ए। प्रेशर कुकर के बाष्प के दबाव को नियंत्रित करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा सुरक्षा बल्ब का प्रयोग किया जाता है। एक रसोई घर में असंबद्ध काउंटर जो सभी ओर से प्रवेश की अनुमति देता है उसे क्या कहा जाता है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा यहाँ पे फिफ्टी फोर का वो हमारा रहेगा, क्या कहा जाता है, आइलैंड रसोई घर। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। क्या है इसमें सभी ओर से प्रवेश की, बस आपको इतना पकड़ना है तो याद रखिएगा आइलैंड रसोई घर। नेक्स्ट चलते हैं, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो आपका ये पाथवे चार्ट है, आपको पता है कालसरीकरण से संबंधित है। सेवानिवृत्ति तो आपका है बोर्डम, बोर्डम की बात की जाए तो ये आपका क्या हो जाएगा, सेवानिवृत्ति क्या है, कार्य पूर्णता है। ठीक है, यहाँ पे कार्य पूर्णता होगा ना कि मानसिक थकान होगा सेवानिवृत्ति। बोर्डम की बात की जाए तो ये थकान होता है, आयोजन की बात की जाए तो ये प्रबंधन प्रक्रिया होती है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका कार्य पूर्णता, क्योंकि आपको पता ही पड़ रहा है कि सेवानिवृत्त कब होते हैं, जब कार्य हमारा पूर्ण हो जाता है, कार्य पूर्णता। तो आपका जो ऑप्शन बनेगा वो बनेगा यहाँ पे हमारा फिफ्टी सिक्स का यहाँ पे ऑप्शन नहीं है कोई, क्योंकि ये पूछा है कौन सा सुमेलित नहीं है, तो आपका सेवानिवृत्त सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं। आदमियों द्वारा नतीजे पाना यह किसका विवरण है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा प्रबंधन का। ठीक है, नतीजों को पाना किसका है? प्रबंधन का, यानी मैनेजमेंट का विवरण है। नेक्स्ट चलते हैं, यह किसने माना है, माना था कि संस्थाएँ एक समाज की व्यवस्थाएँ होती हैं? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है, आपका है डगलस नॉर्थ ने। भारतवर्ष में परिवार नियोजन कार्यक्रम कब आरंभ हुआ था? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा 1952। बहुत बार रिपीटेड हुआ है ये क्वेश्चन, तो आपसे गलत ना जाए, क्योंकि इसी तरह के अगर क्वेश्चन गलत जाएँगे तो आप सपोज पहले ही क्या होगा, कट ऑफ से पहले ही देश से बाहर हो जाएँगे। तो इस तरह के क्वेश्चन तो आपसे कभी भी गलत ना जाए। वैसे हम उन एरियाज को पढ़ाएँगे जहाँ से टॉपिक बनते ही बनते हैं, तो आप तैयार रहें, क्योंकि हमारा प्रैक्टिस सेट अभी हमारे जो टाइम का वो है उस वजह से प्रैक्टिस सेट चल रहा है। जैसे ही हमारा लगेगा कि पीक टाइम आ गया, यानी एग्जाम का कोई भी शेड्यूल आ गया, उसी टाइम हम क्या करेंगे कि उन एरियाज़ को कवर करेंगे जहाँ से क्या होता है क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, क्योंकि तभी उस टाइम करने से होगा दो फायदे, क्योंकि एक तो हम भूलेंगे नहीं, दूसरा हम रिवीजन अपना डेली रख रहे हैं, यानी डेली एक प्रैक्टिस सेट लगाना ही लगाना है, और उसके बाद हम उन एरियाज़ को पढ़ लेंगे जहाँ से क्वेश्चन होते ही होते हैं, तो हमारा क्वेश्चन गलत नहीं जाएगा। ठीक है, क्योंकि किसी का भी जाए मगर आप कंटिन्यूस रिवीजन कर रहे हैं, उसके बाद उन एरियाज़ को पढ़ लें हैं जहाँ से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, तो गलत होने की तो कोई संभावना बनती ही नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित दृश्य एवं श्रव्य सामग्रियों में से कौन देश के विभिन्न स्थानों पर प्रयोग किया जा सकता है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है कठपुतली। यदि किसी भी कहीं पर भी कोई भी स्थान हो वहाँ पर प्रयोग किया जा सकता है, क्योंकि इसमें क्या होता है, दृश्य और श्रव्य दोनों ही होते हैं। बचत का प्रमुख प्रयोजन है, तो आपका जो राइट आंसर है वो भविष्य के आवश्यक और आकस्मिक व्यय के लिए। बचत किसके लिए है? भविष्य के आवश्यक और आकस्मिक व्यय के लिए। नेक्स्ट चलते हैं, पैसे का उपयोग किए बिना परिवार के सदस्यों को उपलब्ध वह आय इनमें से क्या है जिसमें भौतिक वस्तुएँ और सेवाएँ शामिल हैं? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा अप्रत्यक्ष आय, जिसमें क्या है, भौतिक वस्तुएँ और सेवाएँ। निर्णय प्रक्रिया का सही क्रम बताइए, तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो हमें चुनना है। तो पहले क्या है, यहाँ पे सबसे पहले अगर हम कोई भी निर्णय लेने जाएँ तो हमें समस्या पता होना चाहिए, क्योंकि समस्या की व्याख्या करना, फिर हमारा हो जाएगा यहाँ पे वैकल्पिक समाधानों का प्रयास करना, यानी कि उस समस्या से संबंधित हमारे पास कितने समाधान हैं। फिर यहाँ पे हो जाएगा विकल्पों पर विचार करना, जो भी हमें विकल्प मिले उन पर विचार करना। फिर यहाँ पे हो जाएगा विकल्प चुनना। फिर विकल्प चुनने के बाद हम क्या करेंगे, निर्णय के लिए ज़िम्मेदारी लेना, यानी जो भी हमने निर्णय लिया उसकी ज़िम्मेदारी लेना। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी। नेक्स्ट चलते हैं। आपका सिक्सटी थ्री का डॉट डॉट आवश्यक रूप से उपलब्ध अवसरों पर आधारित कार्य योजना का निरूपण है। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारे क्या रहेगा यहाँ पे, आयोजन, आयोजना क्या है, कार्य निरूपण का नियोजन है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। आपका सिक्सटी फोर का पारिवारिक लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु कार्य करने की दिशा का खाका बनाना कहलाता है। तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है योजना बनाना क्या है, आपका खाका कहलाता है, यानी पारिवारिक लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु कार्य करने की दिशा का खाका बनाना योजना कहलाता है। वह प्रक्रिया या योजना को आपका इच्छित परिणामों तक पहुँचाने हेतु दिशा प्रदान करती है। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा है नियंत्रण, क्योंकि अगर नियंत्रण नहीं होगा तो जो इच्छित परिणाम हम चाहते हैं वो नहीं आ पाएँगे। ये तो आपका रिसर्च में भी रिसर्चर करते हैं, क्योंकि ये कंट्रोल ग्रुप बनाते हैं और आपका एक क्या बनाते हैं, एक आपका डिपेंड मतलब एक आपका कंट्रोल ग्रुप होता है जिसको वो कंट्रोल कर कर रखते हैं, एक आपका फ्रीडम ग्रुप होता है जिसे वो पूरी तरह से फ्रीडम दे देते हैं, आज़ादी दे देते हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। आपका धुलाई वाला सोडा का किस धब्बे को मिटाने के लिए प्रयोग करते हैं? तो जो धुलाई वाला सोडा है उसे हम कौन सा धब्बा मिटाते हैं, क्योंकि आपके में एलटी में धब्बे भी आएँगे क्योंकि आपके सिलेबस में है। तो चलिए कौन सा धब्बा हम मिटाएँगे सोडे से, तो आपका जो रहेगा राइट आंसर वो हमारा चिकनाई वाला, क्योंकि आपको बता दें जो सोडा होता है वही आपके साबुन सरफ और में पड़ता है। साधारण वस्तुओं को सिलने के लिए मशीन में कौन से नंबर की सुई लगानी चाहिए, तो ये रिपीट हो चुका है क्वेश्चन आपके टीजीटी में, तो याद रखिएगा सोलह नंबर की सुई लगाई जाती है साधारण वस्त्र सिलने के लिए। एक छोटी महिला को निम्न प्रकार के वस्त्र पहनने चाहिए, तो छोटी महिला है तो उसको कैसे वस्त्र पहनने चाहिए यहाँ पे, तो उसको खड़ी खड़ी रेखा वाले इस तरह के वस्त्र पहनने चाहिए, उससे उसकी लंबाई अधिक दिखने लगेगी। अगर एक लंबी महिला है तो उसको किस तरह के वस्त्र पहनने चाहिए, आड़ी रेखा वाले वस्त्र पहनने चाहिए। इनमें से सही युग्म है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा यानी सही युग्म का पता करना है तो आपका पैठनी महाराष्ट्र है, और जबकि आपका बलूचरी क्या है, आपका मुर्शिदाबाद है। जो आपका बलूचरी है वो मुर्शिदाबाद है आपका, और ब्रोकेड जो है बनारस है। ठीक है, तो नेक्स्ट चलते हैं। फैशन को प्रभावित करने वाले घटकों में आता है, तो आपका जो राइट आंसर है वो क्या है यहाँ पे आय, फैशन को प्रभावित करने वाले घटकों में आती है। कश्मीर आपका एम्ब्रॉयडरी को डॉट डॉट कहते हैं, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा कशीदा कहते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सी हाथ छपाई तकनीकी नहीं है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा डुप्लेक्स हाथ की छपाई तकनीक नहीं है। जबकि आपका क्या है, स्कैन, आपका स्क्रीन ब्लॉक और आपका स्टेंसिल, ये क्या है, सभी हाथ की छपाई हुई तकनीकें हैं। बुने हुए वस्त्र यानी आपका नीटेड वस्त्र को आवश्यकता नहीं होती, नहीं होती है तो किस चीज़ की नहीं होती है? तो याद रखिए माड़ की उनको आवश्यकता नहीं होती है नीटेड वस्त्र को। नेक्स्ट चलते इनमें से किस पर फफूंदी व कीड़ों का सबसे कम असर पड़ता है? तो सारे जो तंतु हैं उनका हम आपको क्या करेंगे, उनकी विशेषताएँ पढ़ाएँगे और आपको सैटिन और साटिन बुनाई भी पढ़ाएँगे, जहाँ से हर बार ये क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो यहाँ पे इनमें से किस पर फफूंदी व कीड़े का प्रयोग कम असर पड़ता है? तो आपका है सिंथेटिक रेशा जो है उस पर कम असर पड़ता है। नेक्स्ट चलते हैं आपका हेक्सामिथिलीन डाई अमीनो एवं आपका है एडिपिक अम्ल का बहुलक है। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा यहाँ पे बहुलक की बात की जा रही है तो नायलॉन आपका रहेगा, नायलॉन सिक्स। निम्न में से कौन सा मानव निर्मित फाइबर है जो गैर सेलुलोजिक है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यहाँ पर आप याद रखिएगा मानव निर्मित है और गैर सेलुलोजिक है, तो नायलॉन जो है उसमें सेलुलोज नहीं पाया जाता। नायलॉन नामक एक जादुई रेशा है, इसे मैजिक फाइबर कहते हैं। ठीक है, नायलॉन को क्या कहते हैं याद रखिएगा, मैजिक फाइबर की खोज, मैजिक फाइबर। नेक्स्ट चलते हैं, अनन्यास पौधे के किस अंग को कपड़े बनाने की प्रक्रिया में इस्तेमाल करते हैं? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा अनन्यास के पत्तों का हम कपड़े बनाने की प्रक्रिया में इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, लिनन कहाँ से प्राप्त किया जाता है? तो आपका जो लिनन है वो कहाँ से प्राप्त किया जाता है? तो आपका फ्लैक्स, फ्लैक्स के पौधे से लिनन प्राप्त किया जाता है। याद रखिए ये आ चुका क्वेश्चन है और काफ़ी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट चलते हैं, खाना पकाने की उस विधि का नाम बताइए जिसे अक्सर नाजुक स्वाद वाले खाद्य पदार्थों को पकाने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। इसमें लंबे समय तक खाना पकाने के समय की आवश्यकता नहीं होती है, जैसे अंडे, फल व मछलियाँ। तो यहाँ पे लंबे समय तक की आवश्यकता नहीं होती है, तो आपको बताना है कौन सा है। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा सेवेंटी नाइन का वो हमारा है सी, यानी स्टीमिंग। सूची वन और सूची टू को देखिए, यहाँ पे दोनों सूचियाँ दी गई हैं।
और दोनों को देखना है आपको। तो यहाँ पे देखते हैं आपका है सेलिवानॉफ परीक्षण। तो आपका सेलिवानॉफ परीक्षण क्या है? आपका कुटोज शुगर किसके लिए होता है? आपका कीटोज शुगर के लिए। आपका है ओसाजोन परीक्षण। ओसाजोन परीक्षण की बात करें तो ये किसके लिए? आपका रिड्यूसिंग शुगर के लिए। रिड्यूसिंग शुगर के बाद बात करें जेंथो प्रोटीक परीक्षण, तो आपका ये किसके लिए हो जाएगा? तो वो हमारा हो जाएगा आपका एरोमेटिक अमीनो एसिड के लिए। आपका है माइक्रोजेल्डाल विधि, तो ये आपकी जो राइट आंसर हो जाएगी वो हमारा हो जाएगा यहाँ पे प्रोटीन की मात्रा के लिए। आपका एसिड वैल्यू जो हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी मुक्त वसा अम्ल। तो आपका जो राइट आंसर बनेगा यानी जो ऑप्शन बनेगा वो हमारा बनेगा यहाँ पे पी। आपका हीटिंग तकनीकी के माध्यम से भोजन को संरक्षित करने वाली विधि का नाम बताइए। तो आपका ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तथा आपका कई बार इसी तरह पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो आपको बताना है कि कौन सी तकनीकी है, तो वो हमारी होती है कैनिंग तकनीकी के माध्यम से क्या करते हैं हम, भोजन को संरक्षित करते हैं। अगर कैनिंग की बात की जाए तो कैनिंग हो जाएगा K double double N I N G, ठीक है, कैनिंग। नेक्स्ट चलते हैं, बुजुर्गों के इलाज को कहते हैं, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है आपका है ज, आपका जरा चिकित्सा। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे पूछा जा रहा है बुजुर्गों के इलाज को जरा चिकित्सा कहते हैं, क्योंकि जरा से याद रखिए ज़्यादा दिनों तक नहीं जीते तो जरा, बुजुर्ग कैसे होते हैं ज़्यादा दिनों तक न जीने वाले, तो वो हो जाएगा हमारा जरा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, व्यक्ति का रक्तचाप सामान्य कहलाएगा यदि अनुशिथिलन एवं आपका है प्रकुचलन दाब, तो कब सामान्य कहलाएगा? तो व्यक्ति का जो रक्तचाप है वो हमारा कब सामान्य होता है, तो हम सबको ही पता है कि वो 120 से 80 एम एम या आपका एच जी होता है। नेक्स्ट चलते हैं, पेप्टिक अल्सर यानी पेप्टिक वर्ड के कारण है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा यहाँ पे वो हमारा क्या रहेगा, यहाँ पे राइट आंसर जो रहेगा वो हमारा है आपका हेलिकोबैक्टर पाइलोरी संक्रमण है। दूसरा आपका जो रहता है सेवन की आदतें हैं। तीसरा जो ऑप्शन रहेगा वो हमारे पैतृक कारण है पेप्टिक अल्सर होने के, क्योंकि खाने की आदतें भी इसे खराब पेप्टिक अल्सर को पैदा करती हैं, क्योंकि पेट की जो परत होती हैं वो खा आपके खाना मिलने से, खाना ना मिलने से एसिड की वजह से गल जाती हैं, जिससे कि पेप्टिक अल्सर होता है। और आपको हेलिकोबैक्टर पाइलोरी संक्रमण की वजह से भी क्या होता है, पेप्टिक अल्सर हो जाता है। तो राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा पी। नेक्स्ट चलते हैं, रोगी की अवस्था में आहार व्यवस्था का मुख्य उद्देश्य नहीं है, तो आपका जो राइट आंसर है वो नहीं पूछा जा रहा है, तो वो हमारा है स्वादिष्ट भोजन देना।
पुराने व संगीन गुर्दा रोग के मरीजों को निम्न प्रकार का आहार दिया जाना चाहिए। तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है कम प्रोटीन युक्त आहार दिया जाना चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये है I D D M के मरीजों के आहार में कार्बोज को पूरी तरह से ना रोकना चाहिए क्योंकि, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा क्योंकि, तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा पूरी ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है। आइए इसको समझ लेते हैं। आपके आ, जो इसमें क्या कहा गया, पूरी ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है। तो आपका आइए इसके फुल फॉर्म समझ लेते हैं। I D D M, I D D M को कहते हैं आपका इंसुलिनी, आपका डिपेंडेंट और आपका है डायबिटीज़ और मिलिटिसियस। ठीक है, इसमें क्या होता है कि व्यक्ति की क्या होता है कि आहार में कार्बोज की पूरी तरह से नहीं रोकना चाहिए, क्योंकि क्या होता है पूरी ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है। क्योंकि हमें पता है कि सबसे ज़्यादा हम जो कार्बोस यानी ऊर्जा जो लेते हैं वो कार्बोस से लेते हैं, सबसे अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है वो वसा से होती है, मगर हम जो लेते हैं वो कार्बोस से लेते हैं। ये टर्म को आप ज़रूर याद रखिएगा कि हम जो लेते हैं वो कार्बोस से लेते हैं, मगर ऊर्जा सबसे ज़्यादा जो देता है वो वसा देता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस किस उम्र में आपका बी एम आर आर की दर कम हो जाती है। तो आपका जो बी एम आर आर होता है इसको बोलते हैं आपका बेसल मेटाबॉलिक बेसक मेटाबॉलिक रेट। ठीक है, जो बी एम आर होती है उसको क्या बोलते हैं आपका बेसल, आपका फिर है मेटा मेटाबॉलिक रेट। ठीक है, यहाँ पूछा जा रहा है कि इस उम्र में कम हो जाती है, तो वो हमारी है वृद्धावस्था में ये कम हो जाती है। बच्चे के आहार में अनुपूरक भोजन की शुरुआत किस उम्र में होनी चाहिए? तो आपकी जो राइट आंसर है वो हमारा है छः महीने के आसपास अनुपूरक आहार की शुरुआत होनी चाहिए। डोमेस्टिक सीवेज में अशुद्धता का प्रतिशत है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है zero point one, zero point one प्रतिशत अशुद्धता का आपका प्रतिशत है। उस मछली का नाम बताइए जिसे गर्भावस्था के दौरान खाने से बीमारियों से पूरी तरह से बचा जाना बचा जाना चाहिए, पूरी तरह बचा जाना चाहिए। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा फ्रेश टू, आपका है ट्यूना।
ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका बात करें तो आपका ये कौन सी है? ट्यूना यानी टी यू आपका एन ए, ये है फ्रेश ट्यूना। तो इसको क्या है कि गर्भावस्था के दौरान फ्रेश ट्यूना मछली खाने से अनेक बीमारियों से बचा जा सकता है। ठीक है, तो इसलिए इसे खाना गर्भावस्था में इम्पोर्टेंट बताया गया है क्योंकि इसमें सभी पोषक तत्व मौजूद होते हैं। निम्नलिखित भोज्य पदार्थों में से किसमें कोलेस्ट्रॉल है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा है अंडे में कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है। निम्न में निम्न के उत्पादन में खमीरीकरण का प्रयोग होता है। तो किसके उत्पादन में खमीरीकरण का प्रयोग होता है? तो हमारा वाइन के में, ठीक है, और कोको पाउडर के में खमीरी का प्रयोग होता है कि अभी ये सॉफ्ट बनता है चीज़ में। इन तीनों में कहीं क्या है, खमीरी उत्पादन उत्पाद करा जाता है, यानी खमीर को उत्पन्न करा जाता है। चीज़ में क्या होता है आपको पता है कि नींबू का रस डाला जाता है खमीर करने के लिए। चलिए, पानी के आपके स्टेरिलाइजेशन के लिए प्रयुक्त करते हैं, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा इनमें से सभी। तो आपका क्लोरीन, ब्लीचिंग सोडा एवं साइट्रिक अम्ल, ये सभी हम प्रयुक्त करते हैं। एक कॉलेज के जलपान गृह में निम्नलिखित तरह से आहार वितरण किया जा सकता है। तो कौन-कौन से तरीके हैं जिनसे आहार वितरण किया जा सकता है? तो स्वयं लेने की सेवा द्वारा, बफे, बफे योजना से। चलिए, हमारे शरीर के कुल भार का कितना प्रतिशत जल से बना हुआ है? ये बहुत बार रिपीट हो रहा है, तो ये क्वेश्चन आपका सपोज पेपर में गलत नहीं होना चाहिए। क्या पूछ रहा है कुल भार का, तो यहाँ पे बताना आपको सिक्सटी टू, ठीक है, क्योंकि पृथ्वी का लगभग इकहत्तर प्रतिशत जल से ढका है। जल में में ही पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति है। शरीर का संगठन जल के गुणों पर आधारित है, इसीलिए यह शरीर के आपका सत्तावन से पैंसठ तक पाया जाता है। मानव स्वयं दिन भर में अनुमानतः अपने शरीर के भार का लगभग दो प्रतिशत जल प्रयुक्त करता है। तो उसके जो शरीर भार का है, क्योंकि यहाँ पे पूछा है कुल भार का कितना प्रतिशत जल बना हुआ है, तो आपका है सिक्सटी फाइव परसेंट। क्योंकि मैंने कहा था कि इसके जो हमारे शरीर में कितना जल है तो सिक्सटी फाइव से सत्तर कहीं कहीं पे मिलता है। तो ये यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या है, इधर लाई कर रही है क्योंकि सेवेंटी फाइव बहुत अधिक हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। मृदु जल का अर्थ होता है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा कि मृदु जल का क्या अर्थ होता है, तो वो क्या है, साबुन के साथ झाग बनाने वाला। क्योंकि इसकी सबसे बड़ी पहचान ही यही है, अगर कोई मृद जल है, सॉफ्ट वाटर है, तो उसकी क्या पहचान है कि वो साबुन के साथ झाग बनाएगा ही बनाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। विटामिन ए की कमी से प्रकट होने वाला सबसे पहला लक्षण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो वो हमारा होता है रतौंधी, जो विटामिन ए की कमी से सबसे पहले प्रकट होता है।
नेक्स्ट चलते हैं, वसा के पाचन क्रिया करने वाले एंजाइम को कहते हैं, यानी वसा की पाचन क्रिया यहाँ पे करने वाले एंजाइम को क्या कहेंगे? तो आपका है आपका लाइपोलिटिक एंजाइम। जब हम वसा, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन को पढ़ाएँगे, क्योंकि इन तीनों को हमें आपको पढ़ाना ही पढ़ाना है, क्योंकि इनमें तीनों में से हर बार क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। निम्नलिखित निम्नलिखित एक सल्फर युक्त अमीनो एसिड है, तो आपका जो राइट आंसर है वह हमारा है मिथियोनिन। मिथियोनिन क्या है? आपका सल्फर युक्त अमीनो एसिड है। नेक्स्ट चलते हैं, निम्नलिखित में से किसका प्रतिशत दूध में अधिक होता है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा कार्बोहाइड्रेट का प्रतिशत दूध में अधिक होता है, क्योंकि यहाँ पे क्या नहीं दिया गया? कैल्शियम। ये बात आप नोट कर लीजिएगा, क्योंकि हमें ऑप्शन ऑप्शन के अकॉर्डिंग अपना आंसर चूज करना होता है। तेलीय मछली के उस घटक का नाम बताइए जो कि बच्चों में मस्तिष्क के विकास में मदद करता है, तो उस घटक का नाम रहेगा आपका है ओमेगा थ्री फैटी एसिड, जो बच्चों के मस्तिष्क में क्या करता है? विकास का काम करता है। एक ऐसा आहार जिसमें भोजन के सभी आवश्यक घटक सही अनुपात में शामिल होते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा संतुलित आहार, क्योंकि उसमें एज के अकॉर्डिंग, वर्ग के अकॉर्डिंग तथा बच्चे के आ, आपके एज के अकॉर्डिंग, वर्ग के अकॉर्डिंग, मौसम के अकॉर्डिंग आहार को रखा जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, जिसको हम बैलेंस डाइट बोलते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, कुपोषण तथा डॉट डॉट में गहरा संबंध है। तो कुपोषण जब होगी तो आपके शरीर में क्या होगा? चिंता। इन दोनों में ही गहरा संबंध है, क्योंकि आप चिंतित रहते हैं तो भी कुपोषण के शिकार हो जाते हैं, आप कुपोषण के शिकार हैं तो भी आप चिंतित रहेंगे। प्रतिचयन किस प्रकार की सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए किया जाता है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा है विचरण के द्वारा। निम्न में से कौन तन तने वाले तंतु नहीं है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा कापो कापोक। ये वाला ये क्या है आपका तने वाला तंतु नहीं है, ये कौन सा है? बीज वाला तंतु है। कपास और कापोक ये कौन है, कौन से हैं? ये बीज वाले तंतु हैं, आप भूलिएगा नहीं। ये क्या है आपके बीज वाला तंतु है, यानी बीज वाला रेशा है, तंतु नहीं बीज वाला प्राकृतिक रेशा है। ठीक है, प्राकृतिक में आपके प्राकृतिक में जो है ये कैसे हैं? वनस्पतिक रेशे हैं, क्योंकि ये हमें किससे प्राप्त होते हैं? तंतु से, पेड़ के तने से। नेक्स्ट चलते हैं, वस्त्र की पहचान का अत्यंत महत्वपूर्ण परीक्षण है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो है हमारा माइक्रोस्कोपी स्कोपीय परीक्षण। जब हम पढ़ाएँगे तब देखेंगे माइक्रोस्कोपीय परीक्षण क्या है और किस तरह है, क्योंकि इससे हमें क्या होता है कि वस्त्र की पहचान होती है।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। वो है रेशम के कीड़े का जीवन चक्र होता है लगभग, तो आपका जो जीवन चक्र की बात की जाए तो वो थर्टी सेवन से सिक्सटी थ्री दिनों दिनों का होता है, क्योंकि रेशम का कीड़ा आपको पता है सैंतीस के पेड़ पर पलता है, तो रेशम के कीड़े का जो जीवन चक्र है वो अपना सैंतीस से तिरसठ दिनों तक रहता है। अस्वस्थ तंतु होते हैं, तो आपके जो अस्वस्थ तंतु होते हैं उनका याद रखिएगा, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितनी बार इसका इंपॉर्टेंट कहा जाए उतनी बार कम है। अस्वस्थ तंतु की बात करें तो ये इसे अग्नि नहीं छूती है या ये अग्नि को नहीं छूता ये रेशा, इसमें आग नहीं पकड़ती, यानी आग इसे नहीं पकड़ती इस रेशे को, इसलिए आग हो जाने वालों के जो जो पोशाक होती हैं या जो कपड़े होते हैं वो किसके बनाए गए होते हैं, तो वो एस्बेस्टस रेशे के बनाए गए होते हैं, क्योंकि क्वेश्चन की प्रवृत्ति बदलेगी आपके एलटी में, इस तरह से नहीं पूछेगा कि एस्बेस्टस तंतु होते हैं तो आपके खनिज तंतु हैं, मगर खनिज ऐसा कौन सा खनिज तंतु है जो जिसे आग नहीं पकड़ती है, तो हमारा एस्बेस्टस। आग बुझाने वालों की पोशाक किस रेशे की बनी होती है तो भी हमारा एस्बेस्टस, यानी इस तरह से आपसे पूछा जाएगा। निम्न में से किस सूती वस्तु को स्टार्च नहीं किया किया जाता, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा यहाँ पर रहेगा आपका अंडर वियर को, ठीक है, इसको स्टार्च नहीं करते हैं क्योंकि ये कड़ा नहीं होता, क्योंकि इसको कड़ा नहीं, इसे तो और सॉफ्ट कराया जाता है। अस्थि मृदुता खनिज की हीनता होती है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है कैल्शियम की, क्योंकि कैल्शियम की कमी से होती है। एक वयस्क मनुष्य के शरीर में जल का प्रतिशत डॉट डॉट है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा साठ से सत्तर प्रतिशत, क्योंकि उसमें पूछा था भप्रत भार, तो वहाँ था, यानी क्वेश्चन की प्रवृत्ति बदली, थोड़ा सा चेंजेस हुआ, बट हमारा इसी के आसपास लाई करेगा, ये आप याद रखिएगा। क्वेश्चन को कैसे भी घुमा दे फिर भी, क्योंकि जल की मात्रा पूरे मंडल में कितनी, इकहत्तर परसेंट। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट चलते हैं जल के बाद जो ये पीडीएफ है आपको विद आंसर telegram channel पर मिल जाएगी, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अभी हमने जल को देखा, अब जल के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और पूरी पीडीएफ आपको विद आंसर telegram channel पर मिल जाएगी। इससे पहले हम दो प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं, उनकी भी हमने विद आंसर telegram channel पर प्रैक्टिस सेट डाल देंगे। आज शाम को सेकंड वाला भी डल जाएगा, फर्स्ट वाला डला हुआ है। प्राणीज भोज्य पदार्थों और वनस्पति भोज्य पदार्थों द्वारा प्राप्त होता है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा कि क्या प्राप्त होता है, जो प्राणिज भोज्य पदार्थों और वनस्पति भोज्य पदार्थों द्वारा प्राप्त होता है, तो वो उपयुक्त सभी, यानी खनिज लवण, वसा, प्रोटीन, ये सभी, क्योंकि इसमें वसा वनस्पति भी है और प्राणिज भी है। नेक्स्ट चलते हैं, स्टार्च है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा है फॉलिक एसिड है स्टार्च।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा रक्तस्रावी विरोधी विटामिन है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा विटामिन के, क्योंकि ये क्या करती है विटामिन के आपके शरीर में क्या है रक्तस्राव रक्तस्रावी विरोधी कहा है, यानी रक्त के जो धक्का है वो विटामिन के की वजह से ही बनता है। अगर क्या होगा आपका ब्लड नहीं रुक रहा है तो आपके अंदर विटामिन के की कमी है। ये रक्त का क्या करती है, स्राव को रोकती है। निम्नलिखित में से खनिज तंतु कौन सा है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा एस्बेस्टस क्या है, खनिज तंतु है। बालक का मानसिक स्वास्थ्य निर्भर करता है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा उपयुक्त सभी परिवार, विद्यालय और समुदाय पर। जबड़े, दांत और होठ की विकृति का कारण होता है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है आपकी है क्लिटरिंग अव्यवस्थित वाणी दोष। नेक्स्ट चलते हैं, आपका प्रसार शिक्षण प्रक्रिया निम्न पाँच आवश्यक चरणों से सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो जो पाँच आवश्यक जो चरण है उनमें से सही क्रम में हमें व्यवस्थित करना है किसको, प्रसार क्रिया को। तो यहाँ पे जो देखते हैं वो पहला कौन सा रहेगा, यहाँ पे पहला जो रहेगा यहाँ पे जो रहेगा हमारा वो क्या है, यहाँ पे सही क्रम में हमें व्यवस्थित करना है। तो स्थिति एवं समस्या रहेगी आपका, फिर रहेगा यहाँ पे उद्देश्य समाधान रहेंगे, फिर हमारा रहेगा शिक्षण कार्य योजना रहेगी, फिर हमारा रहेगा मूल्यांकन, फिर हमारा रहेगा पुनर्विचार। खेलकूद के मैदान व पार्क हैं, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सार्वजनिक सुविधाएँ। आपका है मंदबुद्धि बालकों की बुद्धि लब्धि आईक्यू से कम होती है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा यहाँ पे अस्सी से कम होती है। आपका स्वच्छता संरक्षण और एवं जल पूर्ति किसके कार्य हैं, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है पंचायत के कार्य हैं ये सभी। कोशिका का ऊर्जा गृह होता है या होते हैं, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा कि कोशिका का, तो वो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, कोशिका का ऊर्जा क्या कहा जाता है, पावर हाउस। ठीक है, पावर हाउस किसको कहा जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पीईआरटी है, तो आपका पीईआरटी के अगर फुल फॉर्म की बात की जाए तो ये हो जाता है प्रोग्राम इवैल्यूएशन रिव्यू टेक्निक। तो यहाँ पे इसकी बात की जाए तो ये क्या करती है, यह प्रोग्राम और मूल्यांकन की समीक्षा करती है। तकनीकी आमतौर पर संक्षिप्त इसको बोलते हैं पीआरटी। ठीक है, इसको इस तरह से बोलते हैं पीईआरटी, संक्षिप्त रूप है इसका। और ये सांख्यिकी उपकरण है जो पर, आपका है परिवार परिवार नियोजन प्रबंधन में प्रयोग किया जाता है, तो इसीलिए इसका यहाँ पे काम है पीईआरटी का। चलिए, तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा है ट्रॉपिकल मॉडल।
नेक्स्ट चलते हैं आपका डीएनए डॉट डॉट में उपस्थित होता है। तो डीएनए की बात की जाए तो ये केंद्रक और माइटोकॉन्ड्रिया दोनों में उपस्थित होता है। तो आपका राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा सी, क्योंकि डीएनए ही क्या होता है कि आपके पीढ़ी दर पीढ़ी चलते जाते हैं, क्योंकि ये उपस्थित कहाँ पे है, केंद्रक और माइटोकॉन्ड्रिया में। तो जो ये पीडीएफ है आपको विद आंसर telegram channel पर मिल जाएगी। telegram channel की अगर बात की जाए तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आपने अब तक उन दो प्रैक्टिस सेटों को नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस सेट है, उनके जो लिंक भी है वो हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, क्योंकि उनको विद आंसर हमने telegram channel पर डाल दिया है। तो जैसे आपको आराम हो, जैसे आपको इजी लगे वैसे आप देख सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगले सेशन में यानी अगले उसमें हम फिर एक नए प्रैक्टिस सेट के साथ मिलेंगे। जब तक एग्जाम का नोटिफिकेशन नहीं आ जाता तब तक हम प्रैक्टिस करेंगे, और जैसे एग्जाम का नोटिफिकेशन आ जाता है वैसे ही हम उन एरियाज़ को कवर करेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। यानी यहाँ से क्वेश्चन हर बार बनते ही बनते हैं, हर बार बनते हैं, जितनी बार कहा जाए उतनी बार बनते हैं। तो हम फिर उन एरियाज़ को देखेंगे। तो तब तक के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत। तब धन्यवाद।